आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बड़ी गजब की न्यूज़ आ रही है, north Korea ने hypersonic missile को टेस्ट कर लिया है। बाप रे बाप, North Korea hypersonic, sonic मतलब स्पीड ऑफ साउंड 330 मीटर पर सेकेंड के करीब, 332 भी होती है। हालांकि देखिए ये स्पीड ऑफ साउंड में वैक्यूम, ह्यूमिडिटी, वाटर अलग अलग होती है, ठीक है। तो इसको मैश नंबर से हम मेजर करते हैं। अब hypersonic मतलब होता है कि 5 गुना ज्यादा, 5 times than the speed of sound. Hypersonic missile technology Russia Tsirkon बना रहा है, चाइना ने अभी टेस्ट किया, हालांकि अपने टारगेट पे नहीं पहुंच पाया। अमेरिका भी बना रहा है, भारत भी बना रहा है। भारत भी इस तरीके की टेक्नोलॉजी को बना रहा है। आपको बता दूं कि ये बहुत ही ज्यादा कॉस्टली टेक्नोलॉजी है, इसमें बहुत पैसा, क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड है ना भाई। पहले अब दो तरीके की hypersonic टेक्नोलॉजी होती है। ग्लाइड व्हीकल में तो पहले ये एक रॉकेट से जाएगी, ठीक है, एटमॉस्फेयर को छोड़ेगी और उसके बाद टारगेट को हिट करेगी, यानी कि it's a very complicated process. Hypersonic technology अभी किसी के पास नहीं है, किसी के पास। सारे देश जो है बस कोशिश कर रहे हैं। चाइना ने सफलतापूर्वक कोशिश कर डाली, टेस्ट कर लिया उन्होंने, लेकिन टारगेट मिस हो गया। North Korea का यह कहना है कि हमने hypersonic missile को टेस्ट कर लिया है। Kim Jong Un 1953, 1950 से लेकर 53 कोरियन वॉर खत्म हुआ। किम इल संग, फिर उनके बेटे किम जोंग इल और अब kim jong un, ये डायनेस्टी चल रही है। North Korea में आपको पता ही है कि वहां पे कुछ भी नहीं है, डिक्टेटरशिप है। बचपन से ही प्रोपागेंडा जो है वो चलाया जाता है। अभी आपको पता ही था North Korea ने हंसने पे बैन लगा दिया था, है ना। शोक सभा थी ना किम जोंग इल की थी, किसकी थी, तो हंसने पे बैन लगा दिया था। वैसे भी वहां पे कोई हंसता नहीं है, सब रोते ही हैं। North Korea में भयानक गरीबी है, प्योंगयांग कैपिटल है, आप वहां पे जा नहीं सकते, North Korea के लोग बाहर जा नहीं सकते। कुछ स्टोरीज हैं बड़ी भयावह हैं वहां पे। एक अमेरिकन स्टूडेंट गया था, गलती से उसने कुछ गड़बड़ कर दी। 5 साल बाद जब वो वापस आया दोबारा अमेरिका में तो अपने होशो हवास में नहीं था। It was a very brilliant student, काफी फेमस स्टोरी है ये। तो आप ये समझिए कि North Korea नर्क है, लेकिन नर्क kim jong un के लिए नहीं है। जो भी पैसा आता है वो ये मिलिट्री कैपेबिलिटीज में लगाते हैं। North Korea पूरी दुनिया की नहीं सुनता, ये सिर्फ चाइना की सुनता है। खतरनाक बात यह है कि इस तरीके की टेक्नोलॉजी एक ऐसे देश के पास चली गई है जो कि किसी के नहीं सुनता है। कल को अगर इसके पास ये missile टेक्नोलॉजी, एक न्यूक्लियर कंट्री है, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक missile तो इनके पास नहीं है, लेकिन कल को ये भी मान लीजिए इनके पास आ जाए तो अगर इनका मन पड़ेगा कि चलो अमेरिका को आज उड़ाते, खाली एक बटन दबाना है। इस तरीके के देश के पास ये टेक्नोलॉजी आ गई है। अब शक जताया जा रहा है चाइना पे, चाइना से ही बस ये कंट्रोल होता है, ऐसा बोला जा रहा है। देखिए South Korea बगल में ये भाई बॉर्डर शेयर करता है, डीमिलिटराइज्ड जोन DMZ, अभी तक दोनों युद्ध में ही है, कोई ट्रीटी नहीं, खाली एक सीज फायर ही है बस।
तो Japan, South Korea, in fact America ने भी इन पे बहुत आपत्ति जताई है। लेकिन अब इस सोर्सेस की माने तो चाइना इनको कंट्रोल करता है। अभी ये कुछ नहीं करने वाले, क्योंकि ऐसा बोला जा रहा है कि शायद north korea इस साल कुछ बड़ा करेगा, south korea पे कुछ भी कर सकता है। बीजिंग ओलंपिक्स तक north korea कुछ नहीं करेगा क्योंकि चाइना कंट्रोल करता है। ये टेक्नोलॉजी आई कहां से? कहीं ना कहीं इसमें चाइना का हाथ होगा ही, क्योंकि इनके पास इतने बड़े साइंटिस्ट तो है नहीं कि ये टेक्नोलॉजी टेस्ट कर ले। हालांकि बोल भी नहीं सकते, क्योंकि यहां पे जो ट्रेनिंग होती है ना, सब मिलिट्री की होती है, साइबर वॉरफेयर की होती है, उल्टी सीधी ट्रेनिंग हथियारों की होती है, तो ये भी चीज है। तो north korea ने भाई, इनकी मीडिया ने ये बोला है KCNA कि हमने भाई 700 किलोमीटर के टारगेट को हिट किया। और ये सेकंड रिपोर्ट है। देखिए, ऐसा बोला जा रहा है कि north korea दो तरीके की hypersonic missile बना रहा है। ऐसे ही टेस्ट अभी इन्होंने किया था। अब ये जो missile, इसके फीचर्स थोड़े से अलग है। kim jong un ने अभी न्यू ईयर पे बड़ी बड़ी बातें इन्होंने बोली थी और बोला था कि हम अपनी डिफेंस कैपेबिलिटीज को प्योंगयांग को, जो कि कैपिटल है north korea की, उसको हम बढ़ाएंगे, उसको प्रोटेक्ट करेंगे। नए साल की स्पीच में ये बोला था। तो इसलिए ढेर सारी missile के टेस्ट अभी हमको करने बाकी हैं। तो अब अमेरिका, चाइना, रशिया, भारत के साथ north korea भी आ गया है, जिनके पास hypersonic टेक्नोलॉजी जो है वो आ गई है। अगर रिपोर्ट्स की माने तो पता नहीं किया है लॉन्च क्या, वैसे किया ही होगा क्योंकि सब तो यही बोल रहे हैं मीडिया में भी। भाई जो बाइडन, देखिए जो अमेरिका और north korea का रिश्ता बड़ा अजीबोगरीब है। north korea अमेरिका से बहुत चिढ़ता है, बहुत ज्यादा। डोनाल्ड ट्रंप के आने से ही और खराब हो गया। इधर डोनाल्ड ट्रंप उल्टा सीधा बोल रहे हैं our own very cute भालू kim jong un को, और इधर kim jong un Twitter पे लगातार उल्टा सीधा बोल रहे हैं। फिर एक ऐसा समय आया कि दोनों साथ में आ गए, दोनों हाथ में हाथ पकड़ के चलते हुए दिखाई दिए जब समिट हुई थी, है ना, बहुत अच्छा लगा सबको देख के। फिर लेकिन वही प्रॉब्लम्स हो गई। जो बाइडन ने बोला है कि भाई देखो आप टेबल पे आ जाओ। जो बाइडन ने सीधा न्योता दिया है north korea को कि टेबल पे आओ, वड़ा पाव खाते हैं, समोसा खाते हैं, चाय पीते हैं, बातचीत करते हैं। North Korea Kim Jong Un का कहना है कि नहीं नहीं, पहले तुम ये सब हटाओ, ये जो तुम south korea को सपोर्ट करते हो, यहां पे जो तुमने missile तैनात कर रखी है, हॉस्टिलिटी जो है पहले उसको कम करो, उसके बाद हम तुमसे बात करेंगे, ठीक है। तो ये बड़ी प्रॉब्लम्स हैं। अच्छा, south korea ऑलरेडी डरता है, south korea बहुत ज्यादा डेवलप्ड है, हाईली डेवलप्ड कंट्री, अमेरिका का सपोर्ट है, लेकिन south korea के बगल में north korea, तो north korea के पास पावर है, south korea के पास पैसा है, तो भाई kim jong un जलते तो होंगे ही। हालांकि इनके पास भी, kim jong un के पास भी बहुत ज्यादा पैसा है। तो north Korea, south Korea ही डरता है कि कहीं किसी दिन हम पे एक missile दाग दी तो हम तो छोटे से हैं भाई, खत्म ही हो जाएंगे, दिखेंगे भी नहीं। तो ये जो है, it was first detected by Japanese coast guard.
और इसको सियोल ने आज ही कंफर्म किया। मतलब जापानीज कोस्ट गार्ड ने, जो जापान के कोस्ट गार्ड है, जो समुद्र की रास्ता, क्योंकि भाई ये गया और टुकड़ा गिरा ना, ठीक है, वो जो पेलोड था वो गिरा समुद्र में, तो जापानीज कोस्ट गार्ड ने इसकी पुष्टि की है कि हाइपरसोनिक ये दूसरे तरीके की होती है, ठीक है, hypersonic ग्लाइडिंग वॉरहेड जो कि पहले एटमॉस्फेयर में जाएगा ऐसे और उसके बाद फिर टारगेट पे आएगा। ये लो एल्टीट्यूड पे उड़ते हैं। आपको बता दूं कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी की बात करें, इसमें मैंने एक लेक्चर भी याद देखिएगा, तो लो एल्टीट्यूड पे उड़ते हैं और बहुत तेजी से उड़ते हैं, बहुत इनकी स्पीड बहुत ज्यादा, भाई 5 गुना स्पीड ऑफ साउंड, तो रेडार इनको डिटेक्ट नहीं कर सकता, पलक झपकते ही खत्म कर देंगे ये। 6200 6200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया लोअर एल्टीट्यूड पे उड़ते हैं। बैलिस्टिक और क्रूज missiles में मैं आपको बता ही चुका हूं फर्क। इसमें ये लेटरल है, मतलब ये एनिमी से साइड में सेंटर से भी वार कर सकता है और उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। अगर डिफेंस एक्सपर्ट्स की माने तो एक तरीके से north korea में ने उसमें काफी भाई missile कैपेबिलिटी में तरक्की हासिल कर ली है। तो यहां पे वेंसडे को जो hypersonic ग्लाइडिंग वॉरहेड है ये डिटैच हो गया अपने रॉकेट बूस्टर से। hypersonic ग्लाइडिंग वॉरहेड ना, जैसे वॉरहेड आप समझते हो ना, जैसे ये आपका missile है, ठीक है, ऊपर वॉरहेड लगा रहता है, मतलब ये रॉकेट है ऊपर वॉरहेड, मतलब कि जैसे आप हो, आपको कहीं जाना तो आप गाड़ी का इस्तेमाल करते हो ना, वैसे इस वॉरहेड को अगर मतलब कहीं पे हमला करना है तो हम रॉकेट का इस्तेमाल करते हैं, उसके आगे वॉरहेड लगाया जाता है, उसके बाद रॉकेट अलग हो जाता है, वॉरहेड अलग हो जाता है और वॉरहेड जाता है टारगेट पे। तो यही चीज है कि यहां पे hypersonic ग्लाइडिंग वॉरहेड में मतलब जो रॉकेट बूस्टर था उससे अलग हुआ और उसके बाद 120 किलोमीटर पे इसको मैन्यूवर किया, फिर उसके बाद इसने 700 किलोमीटर के टारगेट को हिट किया। ये KCNA का कहना है। तो ये चीज अब डिफेंस एक्सपर्ट्स का बोलना है कि भाई देखो, अभी जो कुछ महीने पहले ये हुआसोंग 8 का निरीक्षण कर रहे थे, मतलब परीक्षण कर रहे थे, ये सेम टू सेम वैसा तो नहीं है, लेकिन हाँ इसी तरीके के इसमें आपको फीचर्स मिलेंगे। New missile was first debuted at a defence exhibition at Pyongyang. अब बड़ी बात यह है कि एक जगह जहां पे प्योंगयांग में फूड शॉर्टेज है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है ना, ये लॉन्च है किस तरीके से रेडार लिमिटर रेडार से बचते हुए ये सीधे टारगेट को हिट करता है, है ना। रेडार डिटेक्शन पॉइंट है, यहां पे डिटेक्ट करते हैं, लेकिन ये इसको भी बाईपास कर देता है, है ना। तो यहां पे फूड शॉर्टेज है, कोरोना वायरस ब्लॉकेड है, ये नहीं ये देख रहे हैं, इनको चाहिए missile. तो वही kim jong un ने बोला कि भाई देखो, a great life and death struggle, यहां पे at the end of the year meeting यही बोला है, increasing development and improving people's living standard were among the year's goal. ठीक है, ये कहना है कि हम लोगों की लाइफ को सुधारेंगे, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देंगे। North Korea shows no sign of slowing down its weapon program, saying they are need for its own self defence. US has been calling for North Korea to give up its nuclear weapons and Pyongyang relationship with President Joe Biden administration has so far been fraught with tension. सीधा सीधा इसको हटा देता हूं मैं, ठीक है। देखो इनको चाइना का जबरदस्त सपोर्ट है। मुझे ऐसा लगता है कि चाइना इनका वेपन प्रोग्राम रुक ही नहीं रहा है north korea का, और ये चलता जा रहा है। चाइना ऐसा लगता है कि north korea को जानबूझ के बोलता है कि तुम वेपन्स बनाओ, तुम हथियार बनाओ, क्योंकि अमेरिका और चाइना की बनती है नहीं। कहीं ना कहीं north korea का सपोर्ट है तगड़ा, मतलब चाइना north korea का सपोर्ट, क्योंकि अगर चाइना चाहे तो north korea पे कंट्रोल कर सकता है। बॉर्डर तो चाइना से लगता है, सप्लाई वही से, टेक्नोलॉजी वही से, पर्दे के पीछे सब होता है। लेकिन चाइना जानबूझ के ये नहीं करता है, वो चाहता है कि ये वेपन्स बनाए, क्योंकि जब जरूरत पड़ेगी तो हम north korea को भी यूज करेंगे। आप समझ रहे हो? तो ये फिलहाल बड़ी तड़कती भड़कती खबर है कि north korea ने hypersonic missile technology test कर ली है। Thank you so much.